थम जाता है हर तूफान, थम जाता है हर तूफान, बवंडर भी रुक जाते हैं, और जब हौसले हो बुलंद तो पर्वत भी झुक जाते हैं। साथियों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का PVR Study में। और हौसले तो बुलंद है लेकिन थोड़ा थोड़ा अंधेरा है क्योंकि लाइट जो है आज कुछ डिस्टर्ब है, लेकिन फिर भी मैं आपको दिखाने की पूरी कोशिश करूंगा। और इसी क्रम में देखिए लाइट मुझे लगता है कि आपको दिख रही होगी। आइए, आज सदियों बाद नहीं कहें तो वर्षों बाद मॉर्निंग में लाइव हुआ है, है ना? ऐसा काफ़ी दिन बाद हुआ है, नहीं तो सुबह सुबह लाइव नहीं हो रहा था, ज़िंदगी कुछ अलग ही दिशा में जा रही थी, लेकिन सुबह सुबह की बात ही कुछ अलग होती है। इसमें प्रैक्टिस सेट होंगे जो बच्चे btc यानी DELED वाले हैं उनके लिए स्पेशली। ये बात का विशेष ख्याल रखेंगे कि इसमें आपको 100% सही करने की कोशिश करनी है, सारे सवाल के जवाब सही होने चाहिए। जो भी सवाल का आप जवाब बताइए उसको नोट करके रखिए कि मैंने पहले में एक बताया था, दूसरे में बी सी क्या बताया था। इनके सभी सही जवाब आपको PVR Study के Telegram channel पर क्लास खत्म होने के एक घंटे के अंदर मिलेंगे, ठीक है? तो याद रहे सही जवाब टेलीग्राम पे दिए जाएंगे, यहाँ पे सही जवाब क्वेश्चन का नहीं होगा, सिर्फ प्रैक्टिस होगा। चलिए, पहला सवाल कह रहा है कि संख्या तीन छः नौ का लघुत्तम समापवर्त क्या होगा। इसका मतलब होता है एलसीएम। बहुत अच्छा, जो बच्चे कमेंट कर दिए वेरी गुड, मैं कमेंट देखूंगा, बस मुझे थोड़ा सा टाइम दीजिएगा आ, क्योंकि आज जो है अगर मैंने कोई नया काम स्टार्ट किया है तो फिर थोड़ा सा डिस्टर्बेंस रहता है। Rukhsar Ansari ji good morning, very very good morning. Shivam Nupur ji good morning, Pankaj Singh ji good morning, सभी का कमेंट आ रहा है, ठीक है, बहुत अच्छा। अगले सवाल की तरफ आगे बढ़ते हैं। आंसर कहो तो मैं बता दूं, लेकिन कोई मतलब नहीं निकलने वाला है, अच्छा नहीं रहेगा यहाँ बताना, बता ही देता हूँ एक में, फिर नहीं बताऊंगा। देखो भैया, इनका कह रहा है कि एलसीएम क्या होगा, मतलब वो छोटी से छोटी संख्या जिसमें भाग करने पर इन तीनों संख्याओं से अगर भाग करें तो वो पूरा पूरा विभाजित हो जाए। जैसे तीन है, ये तो तीनों से विभाजित होगा नहीं, छः भी नहीं होगा तीनों से, अठारह है जो तीनों से विभाजित है, ठीक है। चलो आ जाओ अगले में। वेरी गुड, बहुत अच्छे, सभी का नाम मैं बोलूंगा, कमेंट में देख रहा हूं, ये देखो लिया हूं मैं। ज्योति चौहान, मनोज कुमार, अकबारी खातून, नूपुर निगम, पूजा दुबे, शिवम, गोल्डी सिंह, मोहित कुमार, पंकज बघेल।
इतने का प्लेस वैल्यू फाइंड करना है। इसमें सेवन का प्लेस वैल्यू क्या होगा, ये वाले सेवन का बताओ। बहुत अच्छा। थर्ड सवाल है, अगर इसमें ए सही है तो तीन ए कमेंट करेंगे, अगर डी सही है तो तीन डी, सी है तो तीन सी, ये लिखने का तरीका है, ठीक है। वेरी गुड। रुखसार का आंसर आ चुका है, ज्योति का आ चुका है, ब्रिजवासी, बिल्कुल बहुत अच्छा। फोर नंबर में आ जाओ फटाफट, चलो। कह रहा वृत्त के किसी दो बिंदुओं को मिलाने वाली रेखाखंड को क्या कहते हैं, बताइए। इनका सही जवाब PVR Study के Telegram channel पर क्लास के एक घंटे के अंदर मिलेगा। वृत्त के कोई दो बिंदु को मिलाने वाली रेखा को क्या कहते हैं? त्रिज्या, चाप, परिधि या जीवा, बताइए। किन्हीं दो बिंदुओं को। बहुत अच्छा, वेरी गुड। फोर नंबर है ये, फोर में ए सही है तो फोर ए, सी सही है तो फोर सी, इस तरीके के कमेंट। फाइव नंबर में आ जाओ। इसमें अपने आप को आजमाना है कि पेपर देने जा रहे हो चार दिन बाद तो क्या पढ़े हो, और रेगुलर क्लास चैनल पे पढ़ी है, जिनको नहीं पता इनके बारे में कुछ वो पढ़ाया गया है, पढ़िए, टाइम हो गया, परीक्षा आ गई। कह रहा कि मध्य बिंदु से चारों ओर समान दूरी होती है, किसकी? आयत में, वर्ग में, वृत्त में या त्रिभुज में? बताइए। मध्य बिंदु से चारों ओर समान दूरी होती है, आयत में होती है क्या? मध्य बिंदु यहां रखा, चारों ओर समान दूरी है क्या? नहीं है। वर्ग में होती है क्या? वृत्त में, त्रिभुज में? बहुत अच्छा। फाइव का सही जवाब कोई दिया है, उनका नाम है नुपुर निगम, वेरी गुड। ज्योति कुमारी, बिट्टू पासवान, बहुत अच्छा बिट्टू, बहुत अच्छा, वेरी गुड, बहुत अच्छा, ठीक है। एक बता ही देता हूं, वृत्त में होती है, सर्कल में होती है, चारों तरफ बराबर दूरी सर्कल में ही होती है, बाकी वर्ग में भी नहीं होती है। एक बार कंफ्यूज हो जाएंगे लोग, लेकिन वर्ग में नहीं होती है, because यहां से जो ये चीज है ये ज्यादा बड़ा हो जाएगा, इधर कम हो जाएगा। पांच में सी सही है, पांच में सी सही है, गोल्डी सिंह गलत है आपका।
त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल कितना होता है? कितना प्यारा सवाल है, कितना छोटा है ना। लेकिन जो UP DELED के फर्स्ट सेमेस्टर वाले बच्चे हैं, याद रखना यही सब आपका सिलेबस है, एक नंबर में पूछा जा सकता है। बहुत अच्छा। अगर डी सही है तो सिक्स डी, ए सही है तो सिक्स ए, सी सही है तो सिक्स सी। ये कमेंट करने का तरीका है, जल्दी करें। बहुत अच्छा, ठीक है, वेरी गुड। सिक्स का जवाब दे चुका है कोई तो उनका नाम है नितिन, कृष्णा यादव, सरिता प्रजापति, सक्षम, वेरी गुड, बहुत अच्छा। साथ में आ जाओ। आयत के परिमाप का सूत्र क्या है? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अति इंपॉर्टेंट है ये, बताओ। आयत मतलब रेक्टेंगल। किसी बंद आकृति का परिमाप उसकी चारों भुजाओं के जोड़ को कहते हैं। जैसे एग्जांपल, अगर ये फोर सेंटीमीटर है चच्चा और ये दो सेंटीमीटर है तो परिमाप क्या होगा? चारों भुजाओं के जोड़ को परिमाप कहते हैं। यानी लंबाई शुरू करो तो लंबाई धन चौड़ाई धन लंबाई धन चौड़ाई, चारों भुजा जोड़ेगी ना। मान लो ये पहल की भुजा है, ये दूसर की है, तीसर की है, ये चौथी है। अच्छा एक बात बताओ तुम, अगर इसको हम ए बी बोलें तो ये सी डी का लंबाई कितना होगा? वो सी डी कितना होगा? कोई भी आयत में सम्मुख भुजाएं बराबर होती हैं, तो अगर ये दो है तो ये भी दो होगा। भाई दो भाई हो तो बाप तो एक ही होगा ना, अगर कह रहे हो सगे भाई भाई हैं, समझ रहे हो कि नहीं? देखो यहाँ पे अगर ए डी चार है तो फिर बी सी क्या होगा? सम्मुख भुजाएं बराबर होती हैं तो का इधर है होंगी, का इधर भी तो होंगी, तो ये चार है तो ये भी चार होगा ना, समझ गए? तो पहली भुजा ये हो गई, दूसर की, तीसर की, चौथी, सबको जोड़ा। इसका सूत्र क्या बनेगा? देखो दो बार लंबाई है, दो बार चौड़ाई है, अगर इनको हम जोड़ें, लंबाई दो बार है ना, अगर लंबाई को एल लिखें, इसको बी लिखें, इसको एल लिखें, इसको बी लिखें, भाई साहब two L plus two B होगा, टू कॉमन ले लोगे, एल प्लस बी बचेगा। देखो कॉन्सेप्ट सीखो भैया, रटना नहीं है, जिंदगी रटने से चलती नहीं है, लाइफ ऐसे ही है। जो भूलना चाहते हो भूलता नहीं, जो याद करना चाहते हो याद होता नहीं। ए वाला सही है ना, साथ में ए।
आठ में आ जाओ। देखो सुबह सुबह ना क्लास का एक अलग ही मजा होता है। कुछ तो बात सही है, आ, कुछ वजह भी है। जैसे इंटरनेट नहीं ख़त्म होता है, है ना, क्योंकि शाम को क्लास होती, रात में पूरा दिन सोना बाबू लोग इंटरनेट चाट जाते हैं, है ना। रिप्लाई नहीं करोगे, कॉल नहीं करोगे तो बेवफा कहलाओगे, तो करना पड़ता है। तो इंटरनेट शाम को रहता नहीं है, तो सुबह सुबह कम से कम क्लास चल जाएगी, नेट खत्म हो जाएगा तो करोगे क्या, है ना। मरता क्या ना करता रहेगा ही नहीं, ये सही रहेगा। लोगों की शिकायतें आती इस तरह की, तभी मैं बता रहा हूँ। चलो, कह रहा किसी वर्ग की एक भुजा की लंबाई पांच सेंटीमीटर है, उसकी परिधि की परिमाप क्या होगी? परिमाप को क्या बोलते हैं इंग्लिश में? परिमाप नहीं, परिमिति। परिमिति को ही परिमाप बोलते हैं ना भैया। साधना देवी, शिवम, आठ नंबर में आ जाओ भैया सब ही लागू जल्दी से। आठ ए, आठ बी, आठ सी क्या सही होगा? ये कमेंट का तरीका बता रहा हूं, ऐसे लिखना है। उत्तर नहीं लिखना किसी को, जो उत्तर लिख रहा है उसका कमेंट नहीं बोला जाता है। तुमको दस सेंटीमीटर नहीं लिखना है, तुमको अगर ये दस सेंटीमीटर जान रहे हो तो आठ सी लिखो। बहुत अच्छा, ठीक है। इसका सारा सही जवाब PVR Study के Telegram channel पे मिलेगा, मैं स्टार्टिंग में बता चुका हूं। कुछ सवालों का जवाब बता दिया हूं, लेकिन मुझे बताना नहीं चाहिए। चलो बताइए, यहां पे बता देंगे तो तुम लोग टेलीग्राम ज्वाइन नहीं करते हो। किसी आकृति की परिमिति कहलाती है, बताइए। कोई आकृति है उसकी परिमिति क्या होती है, बताओ भैया। जैसे मान लो यही एक आकृति है, इसकी परिमिति क्या होती है, बताओ। किसी आकृति की परिमिति जो है बाहरी भाग का योग होता है, कोणों का योग होता है, दो भुजाओं का योग होता है, या इनमें से कोई नहीं होता है। सबसे पहला जवाब ज्योति का है, दूसरे नंबर पर सरिता प्रजापति का है। बहुत अच्छा, वेरी गुड, ठीक है। दसवां में आ जाओ। एक आयत की लंबाई चार सेंटीमीटर है तथा उसकी चौड़ाई ढाई सेंटीमीटर है, तो चच्चा लोग बताओ उसका परिमाप क्या होगा? परिमाप को इंग्लिश में पेरीमीटर कहा जाता है। क्या कहते हैं? पेरीमीटर।
बतावा हो तो भाई, काहे का शर्माता है इतना है? ठीक है, बहुत अच्छा। कह रहा कि आयत की लंबाई जो है वो चार है, ये आयत है मतलब रेक्टेंगल है, थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा सही, और इसकी चौड़ैया ढाई है। परिमाप का सूत्र अभी जस्ट बताया हूं, आंसर मैं नहीं बताने वाला यहाँ पे। चलो ठीक है, बहुत अच्छा। और दस का सबसे पहला कोई जवाब दिया है तो उनका नाम है प्रियांशी। भैया ग्यारह नंबर बतावा हो सब भाई कहाँ का? रुक जा आप, ग्यारह नंबर क्वेश्चन ही लाना पड़ेगा। उसके पहले कुछ कॉन्सेप्ट जान लीजिए, कुछ कॉन्सेप्ट जान लीजिए उसके पहले, इनको लिख लीजिए या स्क्रीनशॉट ले लीजिए, काम की चीज़ है, आप ही लोगों के लिए है। लैला भैया, छेदक रेखा, स्पर्श रेखा, ये सब आप ही का सिलेबस का हिस्सा है, इनको देखो। ऐसी रेखा जो वृत्त को केवल एक बिंदु पर स्पर्श करती है वो स्पर्श रेखा कहलाती है। ऐसी बिंदु जो वृत्त को केवल एक बिंदु पर स्पर्श करती है वो स्पर्श रेखा कहलाती है। रुको तुम्हें समझा देता हूं। देखो यहाँ पे भैया, आप पढ़ाई कर रहे हो ना तो सब कुछ इसमें पढ़ना है। टेंजेंट लाइन बोलते हैं इंग्लिश में इसको। देखिए क्या होता है, समझा देता हूं, देखो आगे। ये क्या है, एक सर्कल है। अगर ये यहां से एक रेखा ऐसे निकले, सही है क्या यार ये? हाँ? ये स्पर्श रेखा होती है कि नहीं? हम्म, समझ गए? टेंजेंट लाइन यही तो है। कमेंट करके बताना इसमें यस या नो। चलो, छेदक रेखा क्या होती है? ऐसी रेखा जो सर्कल को दो भागों में विभाजित कर देती है वो छेदक रेखा कहलाती है। भैया छेद देती है जो वृत्त को, मुझे समझ गए होंगे। छेदक रेखा देख लो, ये क्या है? छेदक रेखा है। ये वृत्त को दो बिंदुओं पर स्पर्श कर रही है, इधर आओ इधर आओ, समझ गए? आगे बढ़े। याद रखना क्वेश्चन एक नंबर में ऐसे पूछ लेगा कि ऐसी रेखा जो वृत्त को दो बिंदुओं पर स्पर्श कर रही है या उसे मतलब प्रतिच्छेदन कर रही, छेद करके निकल रही, वो क्या कहलाती है?
स्पर्श बिंदु क्या होता है? टेंजेंट पॉइंट जानते हो? बताओ, देख लो, समझ लो। यहाँ पे भैया हो, यहाँ देखा, वृत्त की स्पर्श रेखा जिस बिंदु को टच करते हुए गुजरती है, जिसे वह स्पर्श करती है, टच करती है, छूती है, फील करती है, वही स्पर्श बिंदु कहलाती है। जैसे अगर ऐसे निकली तो ये रेखा स्पर्श रेखा है, लेकिन ये जहां इसको टच कर रही है वो क्या है? स्पर्श बिंदु है। सभी समझ गए ना हो? आगे बढ़े, किसी को कोई कंफ्यूजन नहीं ना? चलो फिर थोड़ा सा माफी चाहते हैं, क्वेश्चन यहाँ पे मुझे लाना पड़ेगा यार। मैथ का तो हो गया सिंगल, इसमें कुछ मिला दे, मिक्स करने का नहीं, जाने दो। चलो क्वेश्चन नंबर बदल गए हैं, ये अलग बैच के हैं। बताओ छत्तीस नंबर क्वेश्चन, कोड नंबर है मान लो, क्वेश्चन काउंट करना मना है। चलो, निम्नलिखित में से कौन बृहत कोण है? जवाब दीजिए, छत्तीस ए या छत्तीस बी या छत्तीस सी, क्या कह रहे हो? बहुत अच्छा। बृहत कोण जानते हो क्या होता है? हम्म, पहले ये बताओ बृहत कोण 360 से बड़ा होता है क्या या छोटा होता है? कमेंट में रुक गया यार। साधना टेलीग्राम पे ज्वाइन करिए तभी नोटिफिकेशन आएगा। आप लोग सुनते नहीं तो मैं क्या करूं? फोन करेंगे ना तो ब्लॉक कर देंगे, जान लेना आप। रोज बोलता हूं टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लो, नोटिफिकेशन क्लास का लिंक सब मिलता है, वहां नहीं करेंगे, फोन करेंगे आज क्लास नहीं चल रही है क्या, काय को बताएं। ठीक है, इनका सारा सही जवाब PVR Study के Telegram channel पे मिलेगा। बहुत अच्छा। सबसे पहला जवाब दिया है आस्था शुक्ला ने, तान्या नाज, बिट्टू पासवान और पूजा यादव। सैंतीस नंबर पे आ जाओ भाई, कहाँ मिला था यार? सैंतीस नंबर पे आ जाओ। कमेंट करने का तरीका जान लो तभी मैं नाम बोलूंगा। जैसे सैंतीस में अगर ये सही है तो आप बोलोगे सैंतीस बी, अगर ये सही है तो सैंतीस सी, ये तरीका है। बताओ करने का तरीका जान लो तभी मैं नाम बोलूंगा। जैसे तसल्ली रखना, थोड़ा चार्जर लगा देता हूँ। ये तो सैंतीस सी, ये तरीका है, बताओ। रुखसार अंसारी का सबसे पहला जवाब इसमें आया है थर्टी सेवन में। कृष्णा यादव, सरिता प्रजापति, वेरी गुड। बता दूं का इसका आंसर का है बताऊं? टेलीग्राम पे इसका सही जवाब मिलेगा। PVR Study को टेलीग्राम पे ज्वाइन करेंगे तो सारा सही जवाब क्लास के एक घंटे के अंदर मिलेगा। अड़तीस नंबर में आ जाओ, बताइए एक वृत्त की त्रिज्या चौदह सेंटीमीटर है तो इसका व्यास क्या होगा? ऐसे है वृत्त भैया, इसकी त्रिज्या चौदह है, ये है चौदह है। इससे छोटका सवाल मैं क्या ही बताऊं तुम्हें, हर किसी को आ जाना चाहिए ना ये। हम्म अब मुझसे नहीं रहा जाता, बता ही देता हूँ। व्यास पूछ रहा है ना, आपको पता है व्यास बराबर होता है टू आर, यानी त्रिज्या का दोगुना होता है। चौदह ये है, चौदह इधर ये है भैया, टोटल अट्ठाईस हो जाएगा। उनतालीस नंबर में आ जाओ। संपूर्ण कोण कितने अंश का होता है? अगर इसको भी ना बता पाना ना तो आज के बाद पढ़ाई नहीं करना, बंद कर देना। आप कह देना बहुत होएगा, ब्याह करवा दें हमारे बस वहीं लेते उठी है ना। हाँ चलो थर्टी नाइन नंबर, उनतालीस डी या उनतालीस ए क्या है? कुछ लोग बहुत चालाक बनते हैं, वो हमारे हिसाब से नहीं चलते, अपने हिसाब से चलते हैं। चलने दो। सबसे पहले सही तरीके से कोई कमेंट किया तो उनका नाम पूजा यादव है, प्रियांशी अनुराग सेकंड नंबर पर, शिवम भट्ट, नूपुर निगम और आस्था और सरिता, वेरी गुड। इनका सही जवाब PVR Study के Telegram channel पे मिल जाएगा क्लास के एक घंटे के अंदर। थोड़ा तसल्ली रखना, बस थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं। दिख रहा है क्या यार? अ भैया रुक जा, चालीस नंबर तो है। चलो।
कह रहा है कि 45 डिग्री का कोटिपूरक कोण क्या होता है, बतावा। संपूरक कोटिपूरक, संपूरक को क्या बोलते हैं? कंप्लीमेंट्री बोलते हैं क्या इंग्लिश में? कोटिपूरक सप्लीमेंट्री बताओ क्या होता है, जवाब दीजिए। वंदना राज वेरी गुड, सक्षम, रितिका पाल, पूजा यादव, ज्योति कुमारी, आस्था शुक्ला, फोर जीरो फोर्टी नंबर में। जिनका ए सही है फोर्टी ए लिखेंगे कमेंट में, ये तरीका है। डी सही है तो फोर्टी डी लिखेंगे, और अगर तुम फोर्टी ए की जगह ऐसे फोर्टी फाइव लिखोगे तो हम उसको नहीं देखेंगे। जिस तट पर प्यास बुझाने से, जिस तट पर प्यास बुझाने से अपमान प्यास का होता हो, उस तट पर प्यास बुझाने से प्यासा मर जाना बेहतर है। समझ रहे हो कि नहीं? कुछ नहीं समझे? अभी लास्ट तक पूरा समझ जाओगे। चलो ये भी जरूरी है ना। आ, कोटिपूरक और संपूरक, देखो इसका कॉन्सेप्ट बता देता हूं, लोग कंफ्यूजन में रहते हैं कोटिपूरक और संपूरक में, कंफ्यूजन दूर कर देता हूं। देखो संपूरक से बनता है समकोण ना, संपूरक से समकोण बनता है, तो तुम कहोगे अच्छा तो नब्बे नहीं, उसका उल्टा। कोटिपूरक संपूरक का रिलेशन एक का 180 से होता है, एक का 90 से होता है, ऐसे कुछ होता है ना। आपको पता है एक का रिलेशन 90 से होता है, एक का 80 से होता है। रिलेशन का मतलब ये होता है कि इनको इनमें से घटा के प्राप्त किया जाता है। तो अगर संपूरक बोल रहा है तो मतलब 180, यानी समकोण का अपोजिट दोगुना, ठीक है। तो अगर कहीं भी आपसे संपूरक कोण पूछा जाएगा, संपूरक पूछा जाएगा, जैसे कहें 135 का संपूरक बताओ, तो जानते हो क्या होता है? अगर संपूरक पूछा गया तो संपूरक मतलब तुम याद रखना 180, 180 उत्तर नहीं है, 180 से जिस कोण का पूछा जाएगा उसको घटाओगे। जैसे 135 का संपूरक पूछेंगे तो 180 से तुम 135 घटाओगे, ठीक। अगर 130 घटाते तो 50 बचता, 35 घटा ले तो 45 बचेगा ना, तो क्या होगा आंसर? 45, यानी 135 का संपूरक क्या होगा? 45 डिग्री। समझ में आया? आंसर नहीं होता डायरेक्ट, अगर संपूरक बोला तो तुम मान लेना 180 समझ लेना, बस 180 से घटा लेना उस कोण का मान, जितना आएगा वो आंसर है। समझ गए ना? अगर कोटिपूरक की बात करेगा तो कोटिपूरक मतलब जब तुमको संपूरक याद है तो कोटिपूरक उसका अगला होगा। 180 और 90 दो ही संपूरक कोटिपूरक में आते हैं, इन्हीं दो को याद रखो बस, बाकी कौन से कोई मतलब नहीं, ठीक है, समझ गए। तो अगर इसमें कोटिपूरक पूछ रहा है तो मतलब 90 है ना, तो क्या करोगे 45 को 90 से घटाओगे तो ए सही होगा, यानी 40 में ए, ये आंसर है।
इनका सबका सही जवाब PVR Study के Telegram channel पे मिलेगा, मैं ऑलरेडी बता चुका हूं। थोड़ा रुकना भी जरूरी है बीच बीच में। चलो अब कुछ अलग क्वेश्चन कर लेते हैं, थोड़ा सा मैथ से ना थोड़ा थोड़ा लोग बोर होने लगते हैं। आ जाओ दूसरे विषय में आ जाओ, दूसरे विषय में आ जाओ, थोड़ा प्रैक्टिस कर लेते हैं, आधा घंटा हो चुका वैसे भी। बताओ, चलो बताओ। लवली बॉय प्लेटफॉर्म सही है तुम्हारा उत्तर बेटा, सही है। मोहिनी शुक्ला जी कमेंट आपका आ रहा है। समस्यात्मक बालक कौन सा होता है बता भैया? ऐसा बचवा जो झूठ बोलता है, चोरी करता है, माता पिता की बात एक को नहीं सुनता है। आजकल तो यही सब अधिकतर होते हैं, माता पिता को मानते हैं कि ऐसे बेवजह मेरी जिंदगी में आ गए, है ना। चलो फटाक फटाक से बताए रहो। वन में अगर ए सही है तो वन ए, डी सही है तो वन डी, सी सही है तो वन सी। क्वेश्चन नंबर के साथ आंसर नंबर। सबसे पहला जवाब प्रियांशी का है, दूसरे पर पूजा का है, तीसरे पर पता नहीं किसका है। चलो बहुत अच्छा, वेरी गुड। इनका सही जवाब टेलीग्राम पे मिलेगा, PVR Study नाम है आईडी का, ठीक है। सेकेंड क्वेश्चन, आप लोग मुझे थोड़ा टाइम दोगे, क्वेश्चन लगा लूं क्या मैं पहले? मैं पहले क्वेश्चन लगा लूं तब बताऊं? रुको थोड़ा टाइम देना, बार बार नहीं अच्छा ना, थोड़ा रुक जाओ, मैं क्वेश्चन लगा लेता हूं दो मिनट, तब तक बतिया लो तुम लोग, हम कमेंट नहीं देखेंगे। चलो आंख बंद किए, बतला लो बतला लो, कोई बात नहीं। चलो आवाज आ रही, मैं हूं। कुछ लोग कहेंगे भाई आवाज ही नहीं होती है।
देखिए प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है, इसलिए मैं बार बार इसमें काफ़ी क्वेश्चन रिपीट करवा रहा हूँ। इनको दस दिन पहले करवाया था, पंद्रह दिन पहले, आज फिर रिपीट करवा रहा हूँ। उसका कारण क्या है कि याद हो जाने चाहिए। चलो इतना कर लेते हैं, फिर लगाएंगे, ठीक है। दूसरे सवाल पे आ जाइए, बताइए बताइए, जवाब दीजिए। सरिता जी कमेंट आपका आ रहा है, बिट्टू आपका भी कमेंट आ रहा है, कोई बातचीत ना करो, बात खत्म करो। चलो अब भारत सरकार यानी इंडियन गवर्नमेंट स्वयंसेवी संस्थाओं को कितने परसेंट का अनुदान देती है, बताओ। सबसे पहला जवाब पूजा का है, दूसरे पर आस्था का है, तीसरे पर रुखसार का है। वेरी गुड, सब करवा चुका हूं। इनका सही जवाब टेलीग्राम पे मिलेगा, PVR study ज्वाइन करें। आइए देखिए, आप सभी यहाँ अभ्यास प्रश्न कर रहे हो, है ना, जिनको मिलाना है कि मेरा सही है गलत है, वो अगर हमें टेलीग्राम पे ज्वाइन किए तो वहाँ मिल जाएगा। अस्थि बाधित हेतु संस्थान कहाँ स्थित है? ऐसे स्टूडेंट, ऐसे कैंडिडेट जिनकी अस्थि बाधित है, मतलब उन्हें हड्डी से संबंधित कोई प्रॉब्लम है, अस्थियों में कुछ गड़बड़ी है, उनका संबंधित संस्थान कहाँ पे है? ठीक है, 37 में अगर ए सही है तो 37 ए, अगर डी सही है तो 37 डी, सी सही है तो 37 सी, ऐसे कमेंट करिए, जल्दी करिए। वेरी गुड, बहुत अच्छा। आ, इसमें सबसे पहला जवाब है किसी का तो सक्षम का है। सेकंड पर पूजा है, साधना, ज्योति, वेरी गुड, सरिता। चलो फोर नंबर में भाषा कौशलों के विकास हेतु उपकरण है, क्या है? कंप्यूटर, दृश्य श्रव्य सामग्री, भाषा प्रयोगशाला या ये सभी? बताइए, जवाब दीजिए। फोर नंबर में ए सही है तो फोर ए, बी सही है तो फोर बी, ऐसे कमेंट करेंगे।
इसका सही जवाब आया है कृष्णा यादव का, सबसे पहला। निधि सेकंड नंबर, फाइव में आ जाओ, वेरी गुड। सही जवाब टेलीग्राम पे मिलेगा। भारतीय पुनर्वास परिषद अधिनियम कब पारित हुआ? फाइव में बताओ। ए सही है तो फाइव ए, डी सही है तो फाइव डी, सी सही है तो फाइव सी। कमेंट करें। इसमें सबसे पहला कोई जवाब? नीचे नंबर चल रहा है, मोबाइल नंबर, उस पर संपर्क करिएगा जो किसी के मन में चल रहा है तो। इसमें सबसे पहले कोई बताया है तो उनका नाम है भैया प्रियांशी अनुराग, निधि दूसरे पर, रुखसार तीसरे पर, आप बाकी सब पीछे। छह में आ जाओ। विशिष्ट शिक्षा के अंतर्गत कौन आता है? विकलांगता, रोगग्रस्तता, अक्षमता या ये सभी। वेरी गुड, बहुत अच्छे। छह नंबर में कोई जवाब दिया एनीवन? दीपक सिंह, मोहनी शुक्ला, अनिल राजपूत, इन्होंने अभी आंसर नहीं दिया है, मैं वैसे बोल रहा हूं। छह का पहला जवाब प्रियांशी का है, दूसरा कृष्णा का है, तीसरा दीपक सिंह का है। वेरी गुड। सही जवाब PVR Study के Telegram channel पे मिलेगा क्लास के एक घंटे के अंदर। सात नंबर में आ जाओ। सही दृष्टि क्या कहलाती है? छह बाई छः, छः बाई नौ या छः बाई बारह? वेरी गुड, बहुत अच्छा। सात नंबर में कोई जवाब दिया? देखो कुछ बच्चे अभी तक आगे रहते थे, वो पीछे हो गए, क्या वजह है? भटक रहे हो? छः बाई छः होगा इसका आंसर, यहीं ले लो, बहुत आसान है, इससे ज़्यादा आसान हो ही नहीं सकता है, तो मैं कैसे ना बताऊं। चलिए आठ नंबर, सात में पहला जवाब पूजा यादव का है, पूजा दुबे का सेकंड पर है, प्रियांशी तीसरे पर है, आस्था चौथे पर है। आठवां में आओ। आ, दृष्टि दोष की पहचान क्या है? पढ़ते समय आंख में दर्द होना, पुस्तक को आंखों के निकट रखना, आंखों को बार बार छक्काना, मतलब झपकाना ना ऐसे, ये सभी परेशानियां। आठवां में कोई जवाब दिया है, बहुत अच्छा, उनका नाम है, अगर आठवां में कोई पहले बताया है तो प्रियांशी और सेकंड पर है तान्या, महेश।
चलिए बहुत अच्छा, इनका सही जवाब PVR Study के Telegram channel पर मिलेगा। नौ नंबर दस नंबर मैं सब दिखाऊंगा, थोड़ा तसल्ली रखें, मुझे एक मिनट टाइम देना, मैं क्वेश्चन फिर से लगा लेता हूं। सिर्फ एक मिनट टाइम देना, जाना नहीं कोई कहीं, थोड़ा रुकना बस। जो लोग देख ले रहे हो नकल कर लो तब तक। चलो तीन क्वेश्चन फिर से लगा लिया हूं, इसको पढ़ा के फिर लगाऊंगा बाद में। आज टाइम कम था, सुबह सुबह क्लास थी, इसलिए क्वेश्चन पहले नहीं लगा है। नौ नंबर में आ जाओ। नौ नंबर में कुछ लोग नौ नंबर का जवाब पहले दे दिए हैं, कमाल है यार, मतलब गड़बड़ कर रहे हो महेश जी आप, सवाल बिना देखे कैसे बता रहे हो। मनोविज्ञान केंद्र का प्रमुख काम क्या है? प्रशिक्षण देना, निर्देशन देना या शोध करना या ये सभी? बताओ क्या है। मोनी शुक्ला वेरी गुड, प्रियांशी, तान्या, ठीक है, ये सभी प्रथम दृष्टया जवाब देने वाले लोग हैं जो पहले बता रहे हैं। तो चलें बढ़ें आगे। दस नंबर में जवाब दीजिए। विकृत बालकों को बनाना चाहिए क्या? आत्मनिर्भर, परिवार पर निर्भर, संस्कार पर निर्भर या फिर इनमें से कोई नहीं? यहाँ पर एक वर्ड आ रहा है संस्कार, याद रखना। क्या सुंदरता सस्ती होती है लेकिन चरित्र महंगा होता है, मैंने कहीं पढ़ा था, सही बात है ना। चलिए आइए आगे बढ़िए, जवाब दीजिए इनमें। दस नंबर का कोई जवाब दिया है, उनका नाम है प्रियांशी, पूजा, तान्या, महेश, शिवम। देखो जवाब पहले दोगे तो नाम बोला जाएगा। चलें आगे, ग्यारह नंबर है भी यहाँ है। पहले मैं लगातार बोलता था, रुकता नहीं था एक और सेकंड, मैं बोल भी सकता हूँ, लेकिन धीरे धीरे आदत बदलनी पड़ती है क्योंकि लोग हजम नहीं कर पाते हैं, है ना, बीच में कुछ सेकंड रुकना पड़ता है। बताइए मंडलीय मनोविज्ञान केंद्र कहाँ स्थित है? पहले मैथ पढ़ाया गया है, लास्ट में ये प्रैक्टिस हो रहा है। कुछ लोग कंफ्यूजन में है कि ये तो मैथ का थंबनेल लगा है, फिर इसमें क्या ले आए बीच में।
सक्षम, आपके खोपड़ी में कुछ है कि खाली है एकदम? है कुछ ना? अगर है तो मैं बता रहा हूं ना कि इसका सही जवाब Telegram channel पे मिलेगा, सब्र रखो। और टेलीग्राम पे नहीं ज्वाइन किए हो तो जो तुम्हारा मन करे वो करो। बार बार बोलता हूं, नहीं समझ में आता तो क्या करें। मंडलीय मनोविज्ञान केंद्र कहाँ स्थित है? ग्यारह में सही जवाब, वेरी गुड। आस्था, कृष्णा और पूजा, नुपुर, निधि, सरिता, सबका जवाब सही है। मतलब सही नहीं, सॉरी, पहले नंबर ये लोग बताएं सीरियल से, ठीक है, वेरी गुड। तो मुझे लग रहा है बंद करना चाहिए क्या? हम्म, क्या कह रहे हो? देखिए मैं बार बार बता रहा हूं, इनका सबका सही जवाब PVR Study के Telegram channel पर नौ बजे तक मिल जाएगा, ठीक है। अभी आप किस क्वेश्चन में कौन सा नंबर बता रहे हो वो आप याद रखो, लिख लो, नोट कर लो कहीं कि हाँ मैंने दस में ए बताया था, बारह में सी बताया था। आंसर की बाद में मिलेगा ना यार, कोई प्रकार की परीक्षा देते हो तो परीक्षा में आंसर नहीं दिखा दिया जाता है, आंसर की बाद में आता है ना, मिलाते हैं ना लोग, मिला लेना बाद में। क्वेश्चन लगा लेता हूँ, थोड़ा तसल्ली रखें, दो तीन क्वेश्चन लगा लूँ, रुको थोड़ा रुक जाओ। यहाँ सीरियल नंबर से कोई मतलब नहीं क्वेश्चन के, सिर्फ आपको क्वेश्चन मिलना चाहिए। आज मिक्स क्लास हो रही है, ये बहुत सारे क्वेश्चन अलग अलग क्लास में कराए जा चुके हैं, लेकिन इंपॉर्टेंट सवाल हैं इसलिए दोबारा तिबारा हो रहे हैं। अगर आप इन्हें याद रखोगे परीक्षा में पास होने से आपको कोई रोक नहीं सकता है। चलिए आगे बढ़िए, बताइए। यहाँ पे सिर्फ प्रैक्टिस हो रहा है, इसका Telegram channel पे आपको लिंक मिल जाएगा और टेलीग्राम का लिंक अभी मैं पिन कर दे रहा हूँ कमेंट में, तसल्ली रखो, ठीक है। नहीं रुक जाओ थोड़ा सा, मैं तुम्हारा सब्र का जो बांध टूट रहा है उसका समाधान कर देता हूँ, थोड़ा रुको, देखो एक मिनट।
टेलीग्राम पे PVR Study लिख के सर्च करेंगे मिल जाएगा। कुछ ऐसे भी महान आत्माएं हैं जिनको पता ही नहीं है टेलीग्राम का मतलब क्या होता है। जैसे व्हाट्सएप में तुम लोग करते हो ना रात भर, मतलब क्या चैटिंग वगैरह बात वगैरह, तो वैसे ये टेलीग्राम भी उसी चीज़ के लिए है, लेकिन इसमें पढ़ाई भी होती है, खास बात ये है, ठीक है। इसमें एक ग्रुप या चैनल में लाखों मिलियन बच्चे जोड़े जा सकते हैं। व्हाट्सएप में ऐसा नहीं होता, व्हाट्सएप स्पेशली पर्सनल काम के लिए होता है, ठीक है। तो ये तरीका है। अगर आपने ऐप डाउनलोड नहीं किया तो कर लेना, Telegram app Google Play Store से या फिर ऐप स्टोर से। चलें, आइए जवाब दीजिए। जैसे यूट्यूब पे सर्च करते हो वैसे टेलीग्राम पे PVR Study सर्च करोगे चैनल मिल जाएगा, जिसमें अभी DELED वाले में साढ़े चार हजार बच्चे जुड़े हैं लगभग। ऐसी रेखा जो वृत्त को केवल एक ही बिंदु पर स्पर्श करती है वो क्या कहलाती है? स्पर्श बिंदु, त्रिज्या, छेदक रेखा या स्पर्श रेखा, बताइए, जवाब दीजिए। हाँ, क्विज होता है टेलीग्राम पे, लेकिन अभी इस समय टीम की शॉर्टेज है। ये ओपन टूट गया यार, वो तो टूटा था, ये भी टूट गया, क्या होगा मेरा, गिर गया ये। ठीक है, वन ए सही है तो ए, बी सही है तो बी, सी सही है तो सी। चलो, वृत्त की परिधि के किन्हीं दो बिंदुओं को प्रतिच्छेद करती हुई रेखा क्या कहलाती है? बताइए, जवाब दीजिए। करण गुप्ता जी कमेंट आपका आ रहा है। मिस चिन्नी जी बताइए। सेकंड में ए सही है तो ए, अगर ई वाला सही है तो सी, और ई वाला सही है तो डी, एफ ए। चलिए बहुत अच्छा, वेरी गुड। अगले में आ जाओ, ये भी क्वेश्चन नंबर थर्ड है ये भैया, तीन नंबर है ये। वह रेखा जो वृत्त को नहीं, वृत्त को आ, केवल एक ही बिंदु पर स्पर्श करती है, वही सवाल तो था यार ना, सेम है वही, ठीक है। चलो तो और भी कुछ क्वेश्चन करवाऊं क्या? चलो और करवा देता हूं आज, पहली पहली बार आए हो तो। इन सबका सही जवाब टेलीग्राम पे मिलेगा, बार बार बोल रहा हूं।
यार ज़्यादा हो जाएगा तो कट जाएगा, रुको इसको मुझे सेव करने दो। सेव करने तो नहीं, ज़्यादा हो जाएगा तो सब कट जाएगा, फिर तुम लोग कहोगे कि आंसरवा कहाँ मिलेगा, रुके रहो। थोड़ा सब्र रखें, सेव हो जाएगा पीडीएफ, जिससे हम आपको इसको टेलीग्राम पे भेज सके ना आंसर के साथ में। ठीक है, सेव हो रहा है, दिख रहा है ना? तो आइए अब कुछ अलग करते हैं, है ना। थोड़ा थोड़ा देर पे टेस्ट बदलते रहना चाहिए। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर कुछ भी मान लो आप, दस बीस चालीस, चलो पचास से शुरू करते हैं, अच्छा रहेगा। ये बताइए कि रोमन संख्या एल एक्स मान बताओ। चलो ये कोड नंबर है, गिनना नहीं कि पचास क्वेश्चन नहीं हुए, अस्सी क्वेश्चन हुए, क्या कैसे। चलो बताओ। आज सुबह सुबह क्लास हुई कम से कम डेढ़ साल बाद, एक डेढ़ साल बाद, नहीं तो अपनी सुबह खुद की होती है दस ग्यारह बजे, क्योंकि मैं सुबह सोता था तीन बजे, चार बजे, कभी पाँच बजे, तो दस ग्यारह बजे उठता था। जिंदगी बहुत डिस्टर्ब चल रही थी, बहुत डिप्रेशन टाइप का होता है अगर आप ऐसा करते हैं। सुबह उठना जरूरी है, प्रकृति ने जो नियम बना रखा है किसी सिस्टम से ही बनाया है कि एक रात होती है, एक दिन होता है। अगर हम लोग आधा दिन में रहते हैं, आधा रात में रहते हैं, तो ज़िंदगी डिस्टर्ब हो जाती है। तो आज बहुत दिन बाद ये लाइव हुआ है सुबह। हाँ, जो बच्चे नए हैं उनको नहीं पता होगा कि सुबह भी हम जागते हैं, है ना। नहीं तो हमारी गुड मॉर्निंग दोपहर में दो बजे होती है। बहुत अच्छा, इसका सही जवाब है साठ। ठीक है, रोमन संख्या सी का मान बताओ, बताओ क्या होगा जल्दी से। रोमन संख्या डी का मान बताइए, पहले चैप्टर में है, एक, एक नंबर का पक्का आएगा, गारंटी है।
देखिए प्रैक्टिस बहुत जरूरी है, कितना भी पढ़ लो अगर आपने प्रैक्टिस नहीं किया परीक्षा में कुछ होने वाला है नहीं। मुनीष कुमार, मोनी शुक्ला, करण गुप्ता, राधा वर्मा, सरिता प्रजापति, रुखसार, शिवम पटेल, वेरी गुड, बहुत अच्छा भैया, बहुत अच्छा। और आगे बढ़े। हम्म चलो ठीक है, मैं कमेंट सबका देख रहा हूं, थोड़ा तसल्ली रखें। ये बताइए रोमन अंक में आप 98 को कैसे लिखेंगे? रोमन अंक में 98 को कैसे लिखेंगे? इसको क्वेश्चन नहीं दूंगा किसी को, चलो जाने दो। ए रुको यार, इसका आंसर भी बताना है क्या आप लोगों को? ठीक है, इसका मान 500 है ना? हाँ क्या है? 500 है। डी का मतलब 500 होता है ना? और क्या और कुछ होता है बताओ? ट्राई करते रहो, ठीक है, वेरी गुड। जो बच्चे सी बता रहे हैं उनका भी सही है। ये सी मतलब 100 होता है, 100। पूजा यादव यम का मतलब 1000, वेरी गुड, ठीक है। चलो भैया, तो आंसर यहाँ क्लियर होता जाएगा, इसको मैं मिटाता जाऊंगा। चलो आप बताइए 50, यार कितना नंबर हुआ था? चलो कुछ भी हुआ, 60 नंबर डालो यहाँ पे, जाने दो, कोड नंबर है ये, क्वेश्चन नंबर नहीं है। पंकज कमेंट आ रहा, परेशान ना रहो। 98 को रोमन अंक में लिखिए, बताइए। शिवम, आस्था, वंदना, ट्राई करते रहिए, कोशिश करते रहिए। 98 को रोमन अंक में, वेरी गुड। देखो भैया, तुम्हें पता है कि नहीं? तुम्हें क्या पता है? तुम्हें कुछ पता नहीं है। 98 को तुम लिख सकते हो 90 प्लस 8। 90 का पता है यक्स और सी होता है। ए रुकना यार, 90 का क्या होता है यक्स सी, और 8 का क्या होता है वी, तीन बार आई, बस हो गया। ऐसे बनाते हैं रोमन अंक, रटते नहीं है।
देखो रोमन अंक में स्पेशली ये चीज जान लो, जो जान लिया उसका कल्याण हो गया, कि आपको रोमन अंक में सिर्फ ये याद रखना है, बीस तीस। कितने लोगों को याद है? अगर सौ तक याद करना है तो तुम्हें सिर्फ ये याद होने चाहिए बस। अगर ये याद है तो तुम सब कर सकते हो रोमन अंक सौ तक। याद है? बनाया जाता है। जैसे देखिए गिनती में होता नहीं है, अगर जिनको सत्तर तक पता है तो इकहत्तर में क्या करते हैं, एक इधर है दो, इधर है तीन, इधर है चार, इधर है तो सेम गिनती रहती है ना, वैसे रोमन अंक में होता है। चलो सभी बताओ फिर, इसको रोमन अंक में क्या लिखते हैं? दस यक्स लिखते हैं ना। तो साथ ही मेरे जिसमें भी दस आता है उसका सब कुछ इसी पे डिपेंड होता है, ठीक है। देखो कैसे, जैसे इसमें अगर मैं पंद्रह का बोलूं ना तो क्या करते हैं पता है तुम्हें, इसको दस धन पांच लिखते हैं। और दस का रोमन अंक तुम्हें पता है यक्स होता है, दस का यक्स होता है, पांच का वी होता है। अब कहोगे वी कहाँ से आया? तो भैया हो एक दो तीन, तुम्हें यह नौ ही पता होना चाहिए, ये नौ पता होना चाहिए प्लस ये पता होना चाहिए सौ तक बनाने के लिए। ईमानदारी से बताओ कितने लोगों को याद है? एक से नौ तक याद है और ये वाला याद है बस। कितने लोग को याद है? ईमानदारी से बताइए कितने लोग को याद है? चलो आगे बढ़े, ठीक है। तो बस यही याद कर लेना। देखिए रटा नहीं जाता कोई चीज, मैं बहुत क्वेश्चन दूं, प्रैक्टिस कराऊं, सब लोग हाँ हाँ करो, उसी में हाँ आ रहा है आ रहा है, इससे कोई मतलब नहीं। दो मिनट में आपको पूरा कॉन्सेप्ट पता हो जाना चाहिए। तो समझ गए सभी? जैसे देखिए मैं पूरा बता देता हूं, यहाँ समझो आप सभी मुझे चालीस का बताओ क्या होगा, चालीस का बताओ क्या होगा। देखो बहुत अच्छा, कोई एनीवन? शोभित प्रजापति जी बिल्कुल सही है। देखो यहाँ पे भैया, यहाँ समझो, चालीस का होता है एक्स एल ना होता है। अगर यहां से आपसे कोई सैतालीस का पूछे तो कैसे करोगे?
ऐसे करते हैं, ठीक है। चालीस का एक्स एल और सात का बी डबल आई होता है, बस हो गया, हो गया, यही है, ठीक है। अगर आपको चालीस से संबंधित कोई बयालीस का पूछे तो ये ऐसे होगा, चालीस प्लस दो, चालीस का एक्स एल और दो के लिए दो बार आई, बस हो गया। तो आपको मेन रूप से ये मुख्य मुख्य याद रखने हैं, बस हो गया। और आज क्लास का टाइम ओवर होता है, पूरे पूरे एक घंटे लगभग होने वाले हैं। जो कैंडिडेट maths नहीं जानते हैं, बिल्कुल ganit नहीं जानते हैं, वो घर बैठे सिर्फ तीस दिन में ganit सीख सकते हैं, पूरे गारंटी के साथ सीख सकते हैं। अभी प्रेजेंट टाइम में एक स्पेशली ऑफर चल रहा है, अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो आपका फीस जो ट्रिपल नाइन है इसकी जगह ओनली ओनली फोर नाइन नाइन में मिल रहा है, ठीक है। ओनली एक मंथ में मैथ सीखें। नियम और शर्तें लागू हैं। नियम का मतलब, शर्त का मतलब ये है कि आपको पढ़ना पड़ेगा, लिखना भी पड़ेगा, नोट्स भी बनाना पड़ेगा, चेक भी करवाना पड़ेगा। अगर आप ये करने को इच्छुक हैं तो ganit सिखाने की गारंटी है सिर्फ एक महीने में, चाहे आपको कुछ भी ना आता हो। ये जान लो कि अगर तुम्हें ये भी नहीं आता है, ये भी नहीं आता है, ये भी इतना छोटा छोटा भी नहीं आता, फिर भी सिखाएंगे बिल्कुल जीरो से। ये जोड़ घटाना गुणा भाग यहां से सिखाते हैं, यहां से, ठीक है। हाई स्कूल लेवल तक का पूरा मैथ सिखाया जाएगा। जो इच्छुक कैंडिडेट हैं इसको अगर ज्वाइन करना चाहते हैं तो ज्वाइन फोर नाइन नाइन ये मैसेज लिख करके इस व्हाट्सएप पर भेजें और स्क्रीनशॉट भेजें इस स्क्रीन का जो दिख रहा तुम्हें। लेकिन याद रहे कि ये फ्री नहीं है एक महीने में जो सीखने वाला, ठीक है। इसकी वैलिडिटी तीन महीने होगी, नब्बे दिन का वैलिड होगा कोर्स, सीख जाओगे एक महीना में, लेकिन रिवीजन वगैरह कर सकते हो। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को, दिल से ढेर सारा शुक्रिया, क्योंकि आप लोगों ने अपनी ज़िंदगी का बहुत ही महत्वपूर्ण एक घंटे का टाइम दिया। ज़िंदगी में अगर आप किसी को बहुत कुछ देना चाहते हो तो उसे अपना वक्त दे देना बस, क्योंकि वक्त बहुत ही कीमती होता है। उस वक्त में आप बहुत कुछ कर सकते हो, लेकिन कुछ लोगों को तो नहीं पता है, बैठ के किल्ली उड़ा रहे हैं, कहीं इधर उधर घूम रहे हैं, है ना, कोई मतलब नहीं। आपको पता है वक्त और बात की बहुत कीमत होती है। एक अच्छा खासा डॉक्टर है, उसके पास आप परामर्श लेने जाओगे, परामर्श शुल्क हजारों हजारों में होते हैं ना, पता है आपको। एक टीचर अगर आपको एक घंटे पढ़ाता है, उसका भी अपना फीस होती है, है ना, एक घंटा बोलता है। और कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो दो चार घंटा बिना मतलब बोलते रहते हैं।
मैं पर्सनली बात नहीं कर रहा हूँ, अगर कोई आपका बहुत ही ज़्यादा पर्सनल है, आप उसके साथ चिल्ला रहे हो बैठ के तो अलग बात है, आपका फीलिंग का मामला है ना, बाकी नॉर्मली बोल रहा हूँ। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही, एक बार फिर से बहुत बहुत thank you, मिलते हैं कल, कल के पहले आज रात में नौ बजे, ठीक है? रात में क्लास होगी, फिर दस बजे वाली क्लास नहीं चलेगी, दस बजे के बदले मैंने सुबह पढ़ा दिया है, ठीक है। ये।